मार्केट में बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस और वेबसाइट है जहां पे काम करने के बदले आपको फ्री में bitcoin दिए जाते हैं, लेकिन वहां से bitcoin निकालने के लिए आपको किसी न किसी crypto wallet या bitcoin wallet की ज़रूरत पड़ती है। अगर हम इंडिया से वर्क करते हैं ऐसी एप्लीकेशन और वेबसाइट पे, तो हम अपने इंडियन exchange पे डायरेक्टली उसे नहीं निकाल सकते, क्योंकि अधिकांश एप्लीकेशन और वेबसाइट्स वो फॉरेन की होती है, विदेश की होती है, तो वो इंटरनेशनल exchange को सपोर्ट करती है। और मोस्ट ऑफ केस में ऐसा देखा गया है कि अधिकांश वेबसाइट्स और एप्लीकेशन Coinbase को सपोर्ट करती है। जैसे कि आप स्ट्रोम एक्स एप्लीकेशन को ही देख लीजिए, इसका प्रमोशन मैंने दो तीन दिन पहले किया था और यहाँ से अगर आप bitcoin अर्न करते हो और इसे निकालना चाहते हो तो आपके पास में Coinbase account का होना ज़रूरी है। Coinbase एक crypto wallet है और इसे इंटरनेशनल exchange भी कहा जाता है। यहाँ पे आप bitcoin को store कर सकते हैं, कहीं से भी bitcoin रिसीव कर सकते हैं और किसी को भी bitcoin आसानी से सेंड कर सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर आप यहाँ पे ट्रेडिंग करना चाहें, bitcoin से अदर cryptocurrency को exchange करना चाहें तो वो भी आप आसानी से यहाँ कर सकते हैं। सो आज की वीडियो में हम आपको Coinbase पे एक नया Account बनाना सिखाएंगे, फिर हम आपको बताएंगे कि कैसे आप किसी भी cryptocurrency को Coinbase account में मंगवा सकते हैं और अगर आप किसी को सेंड करना चाहें तो आसानी से यहाँ से सेंड भी कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ूँ उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी हमारे चैनल पे bitcoin की सीरीज चल रही है, जिसमें मैं आपको bitcoin को बाई करना, सेल करना और एक एप्लीकेशन के जरिए फ्री में bitcoin अर्न करना सिखा चुका हूं। Coinbase पे Account बना के बताने का मेरा मेन मोटिव ये है कि बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन और वेबसाइट्स मैं आगे चल के आपको देने वाला हूं, जहां से आप पैसा सिर्फ और सिर्फ Coinbase में ही निकाल पाएंगे। फिर उस Coinbase को आप अपने इंडियन exchange पे ट्रांसफ़र करेंगे और उसके बाद जो है कि उसे अपने बैंक Account में ले लेंगे। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ टाइटल बार पे क्लिक करके नीचे आइए और यहाँ bitcoin प्लेलिस्ट का मैं लिंक दे दूंगा। इस पर क्लिक करके आप हमारी सारी bitcoin प्लेलिस्ट यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे वो तमाम वीडियोस बनाई गई है जो आपको bitcoin फ्री में अर्न करना और बाई सेल करना और प्रॉफिट करना सिखा देगी। चलिए बात कर लेते हैं Coinbase पे Account बनाने की प्रोसेस को। तो इसके लिए आप डायरेक्टली प्ले स्टोर पे आ सकते हैं और यहाँ पे सर्च कर सकते हैं Coinbase। आपको Coinbase की ऐप दिख जाएगी, या अगर आप वीडियो के टाइटल बार पे क्लिक करते हो तो नीचे में डिस्क्रिप्शन खुलेगा और यहाँ पे मैं एक लिंक दे दूंगा। ये लिंक डायरेक्टली आपको हमारी वेबसाइट पे रीडायरेक्ट करा देगी और वहाँ से आपको Coinbase के बारे में अधिक जानकारी मिल जाएगी। जानकारी को आप पढ़ना चाहते हैं तो इसे आप पढ़ सकते हैं और नीचे में आपको डाउनलोड का एक ऑप्शन दिखेगा। जैसे ही आप इस डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करेंगे आप सीधा प्ले स्टोर पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगी। आपको यहाँ इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक करके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। जब आपकी एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाती है तो आपको इस एप्लीकेशन को डायरेक्टली ओपन करना है। ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा और यहाँ पे ये bitcoin के प्राइस वगैरह को आपको दिखाना चालू कर देगा। आपको यहाँ गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है क्योंकि आप पहली बार इसमें अकाउंट बना रहे हैं। तो गेट स्टार्टेड पे आप टैप करेंगे। टैप करते ही आपके सामने फॉर्म आ जाएगा अकाउंट बनाने का। यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, फिर यहाँ पे आपको लास्ट नेम डालना है, एक ईमेल आईडी आपको देनी है और ध्यान रखिएगा वही ईमेल आईडी आपको यहाँ पे देना है जिस ईमेल आईडी को आप परमानेंटली यूज करते हो, क्योंकि ये ईमेल आईडी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अक्सर अधिकांश वेबसाइट्स या ऐप में आपको ईमेल आईडी ही देना पड़ता है और उसी के जरिए ही आपका पैसा Coinbase पे आ जाता है। बहुत कम ही केसेस होंगे जहाँ पे आपको अपने bitcoin का एड्रेस देना होगा। Coinbase डायरेक्टली ईमेल एड्रेस के जरिए ही पैसा सेंड कर देता है, जैसा कि पेपाल सेंड करता है। तो आपको यहाँ पे वही ईमेल एड्रेस देना है जो आप हमेशा यूज करते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड बनाते समय आपको ध्यान देना है कि पहला लेटर जो है वो कैपिटल होना चाहिए, फिर उसके बाद आप स्मॉल लेटर का यूज कर सकते हैं, फिर कुछ नंबर्स लगा दीजिएगा और आप इसमें एट द रेट या हैच ये सब का प्रयोग ज़रूर कीजिएगा और टोटल आठ डिजिट का पासवर्ड बनाइएगा ताकि ये स्ट्रांग रहे और आपके इस bitcoin wallet को कोई हैक ना कर सके। इस चीज़ पे थोड़ा सा आप ज़्यादा फोकस कीजिएगा कि पासवर्ड आपका स्ट्रांग होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ टिक मार्क पे क्लिक करना है और साइन अप पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैंने सारी डिटेल्स डाल दी है। चलिए अब साइन अप पे क्लिक करते हैं। साइन अप पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे और ये पेज कुछ इस तरह का होगा जहाँ पे ये बोलेगा कि आप अपनी ईमेल एड्रेस को वेरीफाइड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे ईमेल एड्रेस आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको ईमेल एड्रेस को वेरीफाई करना होगा। इसके लिए आपको अपना इनबॉक्स चेक करना होगा। तो अगर आपने अपना जीमेल का अकाउंट यहाँ पे दिया हुआ है तो आप यहाँ जाएंगे, जीमेल को ओपन करेंगे और जीमेल के अंदर आपको एक मेल नज़र आ जाएगा जिस पे आपको टैप करना होगा। अगर यहाँ पे मेल नज़र नहीं आए तो आप यहाँ पे आ जाएंगे स्पैम वाले फोल्डर में, यहाँ पे आपको वो मेल दिखाई दे देगा। मैंने अपने केस में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे याहू का मेल दिया है, तो मैं अपना याहू अकाउंट ओपन करूँगा। मेरे दूसरे फ़ोन में ये याहू अकाउंट लॉग इन है, मैं इसे याहू को ओपन करता हूँ और देखिए यहाँ पे Coinbase की ओर से हमें एक मेल मिल गया है। हम इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा आएगा वेरीफाई योर ईमेल एड्रेस, तो हम यहाँ वेरीफाई ईमेल पे क्लिक कर देंगे। देखिए जैसे मैंने वेरीफाइड ईमेल पे क्लिक किया, यहाँ का इंटरफेस ऑटोमेटिकली जो है वो चेंज हो गया, यानी कि ये ईमेल वेरीफाइड हो गया। यहाँ पे कुछ आया नहीं, आपके केस में आ जाएगा ईमेल एड्रेस वेरीफाइड लिखा हुआ। तो यहाँ ईमेल एड्रेस वेरीफाइड हो गया है, तभी जाके हमारे केस में ये सेक्शन खुल गया है। तो जैसे मैंने यहाँ पे इस वाले पे टैप किया, ये जो जगह देख रहे हैं वेरीफाई ईमेल एड्रेस पे, वेरीफाई ईमेल एड्रेस पे मैंने क्लिक किया और ये जहाँ ले गया थोड़ा देर मैं रुका और मेरा यहाँ इंटरफेस देखिए बदल गया। अगर आप उसी फ़ोन में यूज कर रहे होंगे तो फिर आप क्या करेंगे, बैक आएंगे तो आपका इंटरफेस बदल चुका होगा। यहाँ पे जो है कि आपको अब अपने अकाउंट को सिक्योर करना है, तो यहाँ पे कुछ सिक्योर करने के लिए आपको बताया गया हुआ है कि पहले तो आपका Account क्रिएट कर दिया गया है, दूसरा प्रोसेस है कि आपको अपने Account का सिक्योर करना है, एक मिनट में आप इसे कर पाएंगे, और उसके बाद आपको अपनी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करनी है। तो पहला स्टेप मैंने कंप्लीट कर लिया है, दूसरा स्टेप है मेरा कि हम अपने Account को सिक्योर करेंगे। चलिए हम स्टार्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपका Account तभी सिक्योर होगा जब आप टू स्टेप वेरिफिकेशन कंप्लीट करेंगे। चलिए हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। अब ये हमारा मोबाइल नंबर मांगेगा। मोबाइल नंबर देने से एक फ़ायदा क्या है कि जब भी कोई अलग व्यक्ति हमारे Account में लॉग्ड इन करने का प्रयास करेगा तो हमारे नंबर पे ओटीपी आएगी और ओटीपी जब तक हम बताएंगे नहीं तब तक वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, यानी कि हमारा Account सेफ रहेगा। अगर ये चीज़ें हम कंप्लीट नहीं करते हैं तो हमारा Account सिक्योर नहीं हो पाएगा और Coinbase के रूल के अनुसार आप आगे की प्रोसीजर नहीं कर पाएंगे। तो आपको अपना Account सिक्योर करना ही होगा। तो यहाँ पे आप मोबाइल नंबर ज़रूर इंटर कीजिएगा। एक और फ़ायदा है मोबाइल नंबर इंटर करने से कि कभी अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो ये मोबाइल नंबर आपको रिकवर करा के देगा उस पासवर्ड को। मैंने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर कर दिया है। चलिए कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। अब हमारे नंबर पे एक ओटीपी गया होगा, सात डिजिट का ये कोड होगा और मुझे यहाँ पे शायद मैसेज गिरा हुआ नज़र आ गया है। चलिए हम ओटीपी को देखते हैं। ये ओटीपी आ चुका है जिसमें सेवन डिजिट का जो कोड है वो Coinbase की ओर से है। हम यहाँ पे इसे टाइप कर देते हैं। कोड मैंने डाल दिया है। अब हम यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे ये बोलेगा यू आर वेरीफाइड। अब आपको नेक्स्ट प्रोसीजर डन करना है। लेट्स गो पे आप क्लिक कर दीजिए। अब ये आपको Coinbase के होम पेज पे ले जाएगा जहां पे आप bitcoin की प्राइस वगैरह देख सकते हैं। ये सारे के सारे आपको डॉलर्स के रूप में गणना दिखाएंगे जिसे आप रुपी के रूप में भी बदल कर देख सकते हैं। और ये Coinbase का होम इंटरफेस है जहां पे आपको नीचे में होम नज़र आएगा, यहाँ पे पोर्टफोलियो नज़र आएगा। पोर्टफोलियो एक ऐसा जगह होता है जहां पे आपने कितना निवेश किया है कौन-कौन से कॉइन में, या कितना पैसा है आपका कौन-कौन से कॉइन में और इसकी वैल्यू क्या चल रही है, ये सारा का सारा चीज़ आपको पोर्टफोलियो में दिखाई देता है। साथ ही साथ यहाँ पे जो आपको दो एरो के मार्क नज़र आ रहे हैं ये exchange का मार्क है, यानी कि अगर आप यहाँ से cryptocurrency को अनदर cryptocurrency में चेंज करना चाहते हैं, कन्वर्ट करना चाहते हैं, जैसे आपके पास में bitcoin है और उसे आप ethereum में बदलना चाहते हैं, आप अदर cryptocurrency बहुत सारे हैं उसमें बदलना चाहते हैं, तो यहाँ से आप बदल सकते हैं, यहीं से आप सेंड कर सकते हैं, यहाँ से आप bitcoin रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नीचे में प्राइस लिखा हुआ है, जब आप प्राइस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि bitcoin की प्राइस क्या चल रही है और इन सभी की प्राइस क्या चल रही है जितने भी cryptocurrency है। Coinbase की सबसे कमाल की बात है कि यहाँ पे बहुत सारे cryptocurrency को ये सपोर्ट करता है जितना आप सोच नहीं सकते। मार्केट कितना डाउन हुआ है, अप हुआ है, 24 घंटे के अंदर ये सारी चीज़ें बताएगा। इस पे आप क्लिक करेंगे तो इसकी भी डिटेल्स आपको नज़र आएगी कि मार्केट का उतार चढ़ाव कैसा रहा है, कब bitcoin हाई गया है, कब लो हुआ है। और साथ ही साथ आपको ये भी बताएगा कि ट्रेडिंग एक्टिविटी क्या हुई है। पिछले 24 घंटे के अंदर अंदर चौहत्तर परसेंट लोगों ने bitcoin को बाई करने में इंटरेस्ट दिखाया है और 26 परसेंट लोगों ने Bitcoin को सेल करने में इंटरेस्ट दिखाया है। तो इससे आप एक गणना लगा सकते हैं कि bitcoin को आपको खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, मैं इस पर चर्चा करूँगा बढ़िया से। पहले मैं सेटिंग में आपको ले चलता हूँ और यहाँ पे सबसे पहले आपको करेंसी चेंज करके दिखाता हूँ। ये सेटिंग का सेक्शन है जहाँ पे अगर आप इंडिया से है तो आप अपनी कंट्री के अनुसार चूज कर लीजिएगा, अगर किसी और देश से है तो उसको अपनी कंट्री के अनुसार चूज कर लीजिएगा। यहाँ पे नेटिव करेंसी लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे यूएसडी सेव है, हम यहाँ से आईएनआर सेव कर लेंगे क्योंकि हमारा कंट्री इंडिया है और हमारी कंट्री आईएनआर को सपोर्ट करती है। यहाँ आईएनआर पे हम क्लिक करेंगे और ओके बटन दबा देंगे। अब सारे के सारे जो गणना है यहाँ ये यूएसडी के बदले अब आपको रुपीज़ में दिखाए जाने लगेंगे। देखिए यहाँ पे ये सारे के सारे जो मैं प्राइस की ओर ले जाता हूँ आपको, देखिए सारे के सारे जो है अब रुपीज़ के रूप में दिखाई जाने लगे और इससे आपको आसानी हो जाएगी कि कौन से कॉइन का प्राइस अभी इंडियन रुपीज़ के अनुसार कितना चल रहा है। इस प्लेटफॉर्म पे मैं आगे सब चीज़ बताऊं उससे पहले आपको अपने आप को वेरीफाइड करना होगा। वेरीफाइड करने के लिए आप सेटिंग के अंदर आएंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा लिमिट्स एंड फीचर। तो यहाँ पे आप टैप करेंगे, टैप करते ही आपको ये बताएगा कि आपका सेंड cryptocurrency इनेबल है, रिसीव cryptocurrency इनेबल है, यानी कि आप अब अपने इस अकाउंट से किसी को भी cryptocurrency सेंड कर सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। लेकिन अगर ट्रेडिंग वगैरह करना चाहते हैं, यानी कि एक करेंसी से दूसरे करेंसी में स्विच करना चाहते हैं, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको अपने आप को वेरीफाइड करना होगा। और ये वेरिफिकेशन का प्रोसेस है, एकदम छोटा सा है। देखिए मैंने लेवल वन पार कर लिया है, नाम ईमेल वगैरह वेरीफाई करके। अब लेवल टू में है कि हमें अपनी आइडेंटिटी यहाँ पे वेरीफाइड करनी है। उसके बाद जो है कि हम आसानी से यहाँ पे दूसरा पड़ाव पार कर लेंगे और पूरी तरह से वेरीफाइड हो जाएंगे और उसके बाद हर चीज़ यहाँ से कर पाएंगे। चलिए वेरीफाई पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक कर देते हैं। अब आपके सामने दो ऑप्शन खुलेंगे, पहला कि आप अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ऐड कीजिए और दूसरा वेरीफाइड फोटो आईडी, यानी कि अपनी कोई भी आईडी यहाँ पे देनी है, उसके बाद कंटिन्यू करना है। तो चलिए सबसे पहले हम अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डाल देते हैं। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना first name, last name, date of birth, address और आपका जो एरिया का पिन कोड है, ये सब चीज़ आप देख सकते हैं कि हमने अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पे डाल दी हैं। यहाँ पे हम एक चीज़ सेलेक्ट कर लेंगे, इसमें हम किस चीज़ के लिए Coinbase को यूज करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन कई तरह के आ गए हैं, जैसे कि इन्वेस्ट करेंगे हम यहाँ पे, ट्रेडिंग करेंगे, ट्रेडिंग ऑन अनदर एक्सचेंजेस है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल है। तो हम यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट्स के लिए इसे यूज कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैं पेमेंट्स मंगवाऊँगा और सेंड करूँगा, क्योंकि ट्रेडिंग करने के लिए मेरे पास में इंडियन exchange से काफ़ी है, तो मैं इसे ट्रेडिंग के लिए यूज़ नहीं करूँगा। यहाँ पे जो है कि ये सोर्स बताएगा कहाँ से आप यहाँ पे पैसे लाएंगे, माइनिंग के ज़रिए, इन्वेस्टमेंट के ज़रिए या किस ज़रिए आप लाएंगे। यहाँ पे मैं पहला वाला और ऑप्शनल चूज कर लेता हूँ। यहाँ पे जॉब टाइटल पूछ रहा है, तो जॉब टाइटल में आप कोई भी चीज़ डाल सकते हैं, मैं देख लेता हूँ। चलिए मैं यहाँ से फार्मर ही डाल देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉयर लिखा हुआ है, तो इसमें भी आप कुछ भी लिख सकते हैं। चलिए जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया है, कुछ भी आप लिख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे तो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी, कंप्लीट लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको अपनी आइडेंटिटी वेरीफाइड करनी है तो यहाँ आप फ़ोटो आईडी पे क्लिक करेंगे। ध्यान रखिएगा इसमें वही आईडी आपको देना है जिस पे आपका फ़ोटो लगा हुआ होना चाहिए। तो यहाँ पे आइडेंटिटी कार्ड है और यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस है और पासपोर्ट है। तो इंडिया में ज़्यादातर लोगों के पास में आधार कार्ड होता है, तो मैं आइडेंटिटी कार्ड के ज़रिए आधार कार्ड का इस्तेमाल करूँगा। अगर आपके पास में ड्राइविंग लाइसेंस है या आपके पास में पासपोर्ट है तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आइडेंटिटी कार्ड यानी कि आधार कार्ड का इस्तेमाल करने वाला हूँ। यहाँ पे बोलेगा कि आप पहले फ़ोटो इसका खींच लीजिए। टेक फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ जो है कैमरा ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कोई भी आपको गैलरी से नहीं डालना होगा, इसे आपको फ़ोटो खींचना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम फ़ोटो खींच लेते हैं अपने आइडेंटिटी कार्ड का। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे आधार कार्ड का फ़ोटो खींच लिया है। यहाँ हम कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है कि ये गलत हो गया है तो आप रीटेक पे भी क्लिक करके दोबारा इसे क्लिक कर सकते हैं। देखिए कभी-कभी अगर आपका आधार कार्ड यहाँ पे सपोर्ट नहीं लेता है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे पैन कार्ड भी अपलोड कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं। अब ये बोलेगा कि आप अपने आधार कार्ड का बैक साइड का फ़ोटो खींचिए, वो तो आपका फ्रंट साइड का था, अब बैक साइड का। तो यहाँ पे हम चलिए फिर टेक फ़ोटो पे क्लिक करके बैक साइड का फ़ोटो ले लेते हैं। ये मैंने बैक साइड का भी फ़ोटो ले लिया है आइडेंटिटी का। अब यहाँ कंफर्म पे हम क्लिक कर देंगे। ये अपलोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। और एक और चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जो भी आप आइडेंटिटी की फ़ोटो खींच रहे हैं वो एकदम साफ-साफ होना चाहिए। अब ये बोल रहा है प्रोसेसिंग वेरिफिकेशन, साथ ही साथ लिखा हुआ है कि आपका जो आइडेंटिटी है वो बहुत जल्द वेरीफाइड कर लिया जाएगा और फिर आपको ईमेल के जरिए नोटिफिकेशन दिया जाएगा कि हाँ आपका जो आइडेंटिटी है वो वेरीफाइड हो गया है। अगर वेरीफाइड नहीं होता है तो वो भी इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा जहाँ पे आप बाद में आके इसे फिर से वेरीफाइड कर सकते हैं। अब यहाँ कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है और ये देखिए प्रोसेसिंग में चला गया। चलिए हम इसे कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे और भी डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये डॉक्यूमेंट्स इनफ नहीं है तो आप प्लस पे क्लिक करके और भी अदर डॉक्यूमेंट्स भी यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं, जिससे आपका वेरिफिकेशन बहुत आसान हो जाएगा। फिलहाल एक ही वेरिफिकेशन चीज़ यहाँ पे काफ़ी है, एक ही आईडी आपके लिए काफ़ी है, वेरीफाइड हो जाएगा। टेंशन मत लीजिएगा, थोड़ा वेट कर लीजिएगा, 24 से 48 घंटे का ये वेरीफाइड हो जाएगा। अब आइए हम आपको बता देते हैं कि कैसे आप यहाँ पे कोई भी cryptocurrency मंगवाएंगे, स्टोर करेंगे और फिर उसके बाद जो है कि किसी को सेंड करना है तो सेंड कर सकते हैं या ट्रेडिंग करना है तो ट्रेडिंग कर सकते हैं। ये सारा चीज़ हम आपको अभी बता देते हैं। सबसे पहला जो शुरुआत हम करते हैं वो करते हैं होम पेज पे। होम पेज पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे फंड अकाउंट का एक ऑप्शन दिखाई दिखाई देगा। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सीधे ये पोर्टफोलियो में ले जाएगा, जहाँ पे बताएगा कि आपके अकाउंट में कितना कितना फंड अभी जमा है। मैंने अभी अभी अकाउंट बनाया है तो यहाँ पे कोई भी फंड हमारे पास में अवेलेबल नहीं होगा, तो चलिए हम इसे छोड़ देते हैं। यहाँ पे आपको कुछ रेगुलर बेसिस पे कुछ नोटिफिकेशन आते रहेंगे जिसको आप देखते रहिए, कभी-कभी कुछ ऑफर्स भी आते रहते हैं। यहाँ पे आपको bitcoin की चीज़ें दिखाई देगी कि bitcoin क्या हाई चल रहा है, नहीं चल रहा है, सारी चीज़ें।
और यहाँ पे आपको कुछ मूव्स दिखाई देंगे कि कौन सा cryptocurrency कितना मूव किया है, प्लस में गया है या माइनस में गया है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देगी। साथ ही साथ नीचे आपको इनवाइट एंड अर्न का भी एक ऑप्शन मिलेगा। अगर आप अपने फ्रेंड्स सगे संबंधियों को यहाँ से इनवाइट वगैरह करते हैं तो उस पर भी आपको बेनिफिट मिलने वाला है। आप यहाँ से लिंक कॉपी करके अपने फ्रेंड्स वगैरह को शेयर कर सकते हैं और उसके जरिए आपको अलग से एक्स्ट्रा आमदनी देखने को मिलेगी। लेकिन उसके भी कुछ टर्म एंड कंडीशन है, जैसे कि आपको सात सौ चौंतीस रुपये मिलेंगे, लेकिन उस आपके फ्रेंड्स को कम से कम इतना का cryptocurrency जो है वो बाई और सेल करना पड़ेगा, तिहत्तर सौ समथिंग का, तब आपको मिलेंगे। तो ये तो चलिए रेफर एंड की पॉलिसी है जो अधिकांश लोग इसे नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए नीचे में आपको दिखाई देगा बहुत सारे टॉप स्टोरीज़, यानी कि न्यूज़ दिखाई देंगे कि crypto मार्केट में क्या चल रहा है अभी हाल फिलहाल में, सारे न्यूज़ आपको दिखाई देंगे। दूसरा है यहाँ पे पोर्टफोलियो, जहाँ पे आपको अपना bitcoin या जितने भी cryptocurrency है उसके यहाँ पे सारे वॉलेट्स दिखाई देंगे कि कितना में कितना अमाउंट आपके पास में है। जैसे यूएसडी में आपका अमाउंट है कि नहीं, बीटीसी में कितना अमाउंट है, bitcoin Cash में कितना अमाउंट है। यहीं पे आपका बेसिकली वॉलेट है और यहीं से आप कोई भी वॉलेट एड्रेस निकाल सकते हैं और किसी को पैसा सेंड कर सकते हैं। जैसे कि हम बात कर लेते हैं bitcoin की ही, तो ये मेरा bitcoin का वॉलेट है, वैसे ही bitcoin Cash का है, ethereum का है, हर किसी का वॉलेट है। अब यहाँ पे किसी एक पे हम टैप करते हैं, जैसे bitcoin है, इस पर अगर हम यहाँ पे टैप करेंगे तो ये हमें अंदर ले जाएगा और यहाँ पे bitcoin के मूव्स दिखाएगा। ये दिखाएगा ग्राफ्स bitcoin के कैसे 24 घंटे के अंदर अंदर bitcoin कहाँ गया है। ये डे का है, आवरली भी चेक कर सकते हैं यहाँ पे आप चाहे तो वीकली भी चेक कर सकते हैं कि वीकली bitcoin का कैसा उछाल गया है, मंथली, ईयरली, सब पर टैप करेंगे और थोड़ा टाइम देंगे तो ये आपका ग्राफ आ जाएगा यहाँ पे। अब हम बात कर लेते हैं कि bitcoin या कोई भी crypto wallet अगर आपको रिसीव करना है तो आप कैसे रिसीव करेंगे कहीं से भी। तो देखिए सबसे पहला हम बात कर लेते हैं स्ट्रोमिक्स की, यानी कि स्ट्रोम एक्स एप्लीकेशन के बारे में मैंने आपको बताया था, ये स्ट्रोमिक्स एप्लीकेशन है। तो स्ट्रोमिक्स एप्लीकेशन से अगर आपको bitcoin निकालना है, आपका bitcoin यहाँ पे स्टोर हो जाता है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपका दो से तीन लाख के करीब में बोल्ट हो जाता है, तो आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो देखिए एक ऐप का ही उदाहरण मैं दे रहा हूँ आपको, जैसे कि स्ट्रोमिक्स ऐप है, इससे अगर Coinbase पे आपको पैसा निकालना है तो बस यहाँ पे आके आपको Coinbase का जो ईमेल एड्रेस है वो ईमेल एड्रेस यहाँ पे टाइप कर देना है, ठीक है। जो भी आप Coinbase का ईमेल एड्रेस दिए होंगे वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और टाइप करने के बाद एरो पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे ये ईमेल एड्रेस सेव ले लेगा और उसके बाद अपने सारे पैसे आप वहाँ पे ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहला जो तरीका है आपको कि अगर आपको Coinbase पे पैसे मंगवाने हैं, रिसीव करने हैं bitcoin, तो बहुत सारी ऐसी ऐप और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट है जो आपको सिर्फ और सिर्फ Coinbase का ईमेल आईडी मांगेगी। और ईमेल आईडी तो आप जानते हैं जिससे आपने बनाया था Account, तो वो ईमेल आईडी दे दीजिएगा। उसके बाद जो है कि वो अपना प्रोसेसिंग टाइम लेगा और जितना देर हो सके उतना देर में आपका bitcoin यहाँ पे सेंड कर देगा। और जब आपका bitcoin यहाँ पे सेंड हो जाएगा तो ये आपको आपके वॉलेट में दिखना चालू हो जाएगा। आप पोर्टफोलियो वाले सेक्शन में आएंगे और पोर्टफोलियो में ही आपका जो भी cryptocurrency होगा, जो भी आप निकाले होंगे वहाँ से, उस साइट से या उस ऐप से, तो उस सेक्शन में आपको यहाँ पे दिखाई देने लगेगा कि हाँ हमारे पास में इतना जो है अमाउंट का bitcoin है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वो सब चीज़ दिखाने लगेगा। और अगर बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स है, बहुत सारी ऐसी ऐप है जो कहेगी कि नहीं हमको bitcoin का एड्रेस दीजिए तभी हम भेजेंगे, तो आप एड्रेस भी यहीं से निकाल सकते हैं। सबसे पहले तो आपको पोर्टफोलियो में आना है। पोर्टफोलियो में आने के बाद अपना जो bitcoin है या जो भी आप करेंसी मंगाना चाहते हैं उसके वॉलेट पे टैप करना है। और टैप करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में एक और ऑप्शन दिखेगा bitcoin wallet का, इस पर आप क्लिक कीजिएगा बीटीसी वॉलेट पे। अब यहाँ पे देखिए अब आ गया ये ट्रेड का ऑप्शन और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है रिसीव bitcoin, इस पे भी क्लिक करके आप अपना एड्रेस खोज सकते हैं, लेकिन हर वक्त ये रिसीव bitcoin यहाँ पे लिखा हुआ नहीं आएगा। जैसे अभी रिसीव bitcoin लिखा हुआ है और मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो हमें कुछ चीज़ें पूछेगी और उसके बाद हमें एक एड्रेस दे दिया जाएगा, लेकिन हमेशा वहाँ पे लिखा नहीं आएगा, आपको यहाँ पे रहेगा रिसीव bitcoin करने के लिए। अब bitcoin आप तीन तरीके से यहाँ पे रिसीव कर सकते हैं। पहला तरीका है कि आप ईमेल एड्रेस दे दीजिए सामने वाले को, आपको भेज देगा। दूसरा तरीका है कि यहाँ पे आप क्यूआर कोड स्कैन करवा लीजिए, यहाँ से क्यूआर कोड है स्कैन करवा लीजिए। या तीसरा तरीका है कि आप अपना एड्रेस दे दीजिए उसे, उस एड्रेस पे भेज देगा। तो मोस्ट ऑफ केसेस में एड्रेस दिया जाता है और Coinbase के केसेस में ज़्यादातर जो है ईमेल आईडी दिया जाता है। अगर एड्रेस मांगता है तो यहाँ देखिए जो ये जो क्यूआर कोड वाला निशान है इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही आप देखिए आपके सामने कुछ चीज़ें पूछा जाएगा। ये वन टाइम है, एक बार आपको ये सब चीज़ अंडरस्टैंड अंडरस्टैंड कर देना है। देखिए आपका क्यूआर कोड आपके सामने आ जाएगा और ये क्यूआर कोड अगर कोई स्कैन करेगा तो उसको ऑटोमेटिकली है जो कि एड्रेस मिल जाएगा और वो आसानी से आपको bitcoin भेज देगा। लेकिन अगर वो क्यूआर कोड नहीं मांगता है, सिर्फ एड्रेस मांगता है, तो ये देखिए ये नीचे में एड्रेस है, इसे आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। यहाँ कॉपी पे क्लिक कर दीजिएगा, ये कॉपी हो जाएगा और जिसको भी आपको भेजना है या जिस ऐप में आपको सेव करना है आप ईजिली जो है कि उसको यहाँ पे सेव कर सकते हैं। ये आपका एड्रेस हो गया, ये पूरा का पूरा एड्रेस हो गया bitcoin का और इसी पे वो bitcoin आपको भेजेगा। और जब इस पे वो bitcoin भेज देगा तो आपका bitcoin जो है आपके bitcoin wallet में दो से तीन घंटे के अंदर वो ट्रांजेक्शन वेरीफाइड होने के बाद आपके bitcoin wallet में यहाँ पे शो हो जाएगा कि कितना bitcoin है। तो समझ गए आपको कि bitcoin कैसे रिसीव करना है। अगर स्ट्रोमिक्स से रिसीव करना है तो सिर्फ ईमेल एड्रेस दे दीजिए, स्ट्रोमिक्स से रिसीव हो जाएगा। लेकिन अगर कहीं थर्ड पार्टी किसी और जगह से रिसीव करना है तो यहाँ का एड्रेस आपको देना होगा। इस पर टैप करके एड्रेस निकाल के, हमेशा वही एड्रेस रहता है, आपको ये एड्रेस कॉपी करके दे देना है और आपका bitcoin वहाँ से भेज दिया जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर आपको दूसरी cryptocurrency मंगवानी है जैसे कि ethereum है या आपका ये Ethereum Classic है, Litecoin है, तो इन सभी का एड्रेस अलग अलग होता है। तो जो मंगवाना है उसी का एड्रेस दीजिएगा। जैसे Litecoin को या Ethereum आपको मंगवाना है तो Ethereum पे क्लिक कीजिएगा, फिर इसका वॉलेट खुल जाएगा, नीचे में Ethereum आपको दिखाई देगा, इस पर क्लिक कीजिएगा और उसके बाद ऊपर में यहाँ इसका क्यूआर कोड नजर आएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे जो एड्रेस खुल के आएगा वो एड्रेस आपको वहाँ पे सबमिट करना है। तो ये मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ कि क्या करना है, लेकिन मोस्ट ऑफ केस में तो आपको bitcoin का ही काम होगा, तो सबका अलग अलग एड्रेस होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा सबका अलग अलग एड्रेस होगा। अगर आप bitcoin मंगाना चाहते हैं तो bitcoin का अलग एड्रेस होगा, Ethereum मंगाना चाहते हैं तो Ethereum का अलग एड्रेस होगा, ऐसा नहीं कीजिएगा कि हाँ अगर आपको bitcoin मंगाना है ethereum का एड्रेस दे दीजिएगा तो फिर आपका bitcoin लॉस हो जाएगा, वो आएगा ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो आप यहाँ पे bitcoin को मंगाना सीख गए। स्टोर करने का आप स्टोर करना सीख जाइए। यहाँ पे आप उस bitcoin को रखे रहेंगे तो वो स्टोर कहलाता है, यानी कि जमा करके रखना, तो वो स्टोर रहेगा। कभी-कभी स्टोर करने पे आपको फ़ायदा भी मिल जाता है। जैसे अगर आपने कुछ bitcoin यहाँ पे स्टोर करके रखा तो कभी-कभी ये Coinbase वाले बोलते हैं कि अगर आप bitcoin इतना स्टोर करके रखते हैं तो कोई दूसरी करेंसी यहाँ पर अगर रिलीज हो रही है, लॉन्च हो रही है, तो फ्री में उसके बदले उतना का आपको जो है वो फ्री में दूसरी करेंसी भी देते हैं, या उसका कुछ परसेंटेज आपको दूसरी करेंसी में दे देते हैं। मैंने देखा है, मैंने यहाँ पे आ, कुछ दिन पहले आधा bitcoin के करीब में ऐड करके रखा था, कुछ दिन पहले नहीं मतलब दो तीन साल पहले की बात है। और उसके बाद मुझे bitcoin Cash जब यहाँ पे रिलीज हुआ तो मुझे bitcoin Cash जो है वो फ्री में मिल गया, जितना bitcoin था उतना का bitcoin Cash मुझे मिल गया। तो समझिए कि ये कभी कभी ऑफर आता है अगर आप यहाँ पे होल्ड करके रखेंगे, लेकिन अगर आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी तो यहाँ से आप इसे बेचेंगे, लेकिन डायरेक्टली यहाँ पे आप नहीं बेच सकते हैं, यहाँ पे डायरेक्टली रुपीज़ में नहीं बेच सकते, कहीं ऑप्शन ही नहीं है exchange पे कि आप डायरेक्टली जो है रुपी में कन्वर्ट कर सकें। तो आपको क्या करना है, इस bitcoin को सेंड कर देना है अपने वजीरेक्स पे या इंडियन exchange कोई भी है उस पर आप सेंड कर दीजिए, वहाँ से आप बेच लीजिए। वजीरेक्स की अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो जाके जरूर देख लीजिए, क्योंकि वहाँ पे कैसे सब चीज़ करना है उसकी वीडियो मैंने यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी पहले से बना के रखी हुई है और इसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये प्लेलिस्ट खुल जाएगा और प्लेलिस्ट में यहाँ पे वजीरेक्स के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, इस पर क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे जब आपका bitcoin आ जाएगा तो आप इसे कैसे बेचेंगे, फिर अपने Account में लेंगे रुपए बना के, ये सारा प्रोसेस मैंने लाइव पैसे निकाल के भी इस वीडियो में बताया हुआ है, तो आप इसे जाके ज़रूर देख लीजिएगा। अभी हम फिलहाल बात कर रहे हैं Coinbase की। तो Coinbase पे जब आपका पैसा आ जाए तो उस पैसे को आपको सेंड करना होगा। आप सेंड करना सीख लीजिए, किसी दूसरे को भी आप सेंड कर सकते हैं, अपने wallet में इंडियन exchange में भी सेंड कर सकते हैं, जिससे आपका पैसा आपके बैंक Account में आ जाएगा। जैसे हम स्ट्रोमिक्स का ही एक उदाहरण लेते हैं कि अगर स्ट्रोमिक्स से पैसा मेरा bitcoin में यहाँ पे आ जाता है और bitcoin यहाँ पे हमारा शो कर जाता है कि हाँ आपका इतना bitcoin है, तो इस bitcoin को हम कैसे भेजेंगे अपने इंडियन exchange पे और वहाँ से अपने बैंक में पैसे कैसे निकालेंगे, तो वो सीख लीजिए। यहाँ से आप किसी को भी भेज सकते हैं और या अगर इंडियन exchange पे भेजना चाहते हैं अपने ही wallet में तो वहाँ भी भेज सकते हैं। उसके लिए भी आपको वही प्रोसीजर करना है, पोर्टफोलियो में आना है, यहाँ आपको bitcoin पे क्लिक कर देना है। bitcoin पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे में आना है, फिर बीटीसी वॉलेट दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए ये जो है एक सेंड का मार्क है, देखिए यहाँ पे ऐसा जो मार्क होता है, ये तो क्यूआर कोड है, ये रिसीव का मार्क है और ये जो है सेंड का मार्क है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज आएगा जिसमें कहा जाएगा कि कितना bitcoin आप भेजना चाहते हैं। तो हमारे पास में तो अभी एक zero point zero zero bitcoin यानी कि है ही नहीं bitcoin, रुपये के बराबर भी नहीं है। तो यहाँ पे आपको रुपए में अगर आप भेजना चाहते हैं तो रुपए में भेज दीजिए। अगर आप bitcoin, उसी bitcoin को आप चाहते हैं कि मैं पूरा का पूरा भेज दूँ तो सेंड ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, तो आपके पास में जितने bitcoin होंगे सब आ जाएंगे। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा।
कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक एड्रेस डालना होगा और वो एड्रेस कहाँ से निकालेंगे तो ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मैं वजीर एक्स ही ले लेता हूँ। अगर मुझे वजीर एक्स पे पैसे भेजने हैं तो मैं यहाँ से ले लूँगा, और अगर आपको कोई और अपना एड्रेस देता है तो उस एड्रेस को आप कॉपी करके उस एड्रेस पे आप भेज सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर वजीर एक्स पे भेजना चाहता हूँ तो ये बी टी सी है। बी टी सी का मैं वॉलेट सबसे पहले निकालूंगा। यहाँ पे चलिए, यहाँ माई फंड का एक ऑप्शन है, यहाँ पे फंड का, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ हम बीटीसी को पहले सर्च कर लेंगे। चलिए यहाँ पे हम बीटीसी को सर्च कर लेते हैं क्योंकि मुझे bitcoin wallet चाहिए। बीटीसी लिखेंगे तो आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे डिपॉजिट का। डिपॉजिट पे हम क्लिक करेंगे तो हमें एक क्यूआर कोड या यहाँ पे जो है कि एक मिल जाएगा एड्रेस। अब हम ऐसे एड्रेस को कॉपी करेंगे और यहाँ आ जाएंगे हम Coinbase पे। और Coinbase पे क्या करेंगे कि ये जो कंटिन्यू का ऑप्शन अभी ब्लर दिखा रहा है, क्यों? क्योंकि हमारे पास में जरा सा भी bitcoin नहीं है, इसलिए ये कंटिन्यू नहीं होगा। जब आपके पास में bitcoin होगा आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज ओपन होगा। उस पेज में आपसे एड्रेस मांगा जाएगा या कहेगा स्कैन करने के लिए, तो आप डायरेक्टली ये वाला चीज़ जो है वो स्कैन कर लीजिएगा या ये वाला जो एड्रेस है वो एड्रेस वहाँ पर डाल दीजिएगा। और डालने के बाद जो है कि आप सिंपली वहाँ ओके कर दीजिएगा। दो से तीन घंटे के अंदर अंदर आपका जो पैसा है ये वजीरेक्स में आ जाएगा, जिसको आप अपने वजीरेक्स के वॉलेट वाले यानी कि फंड वाले सेक्शन में आके यहाँ पे bitcoin वाले सेक्शन में देख पाएंगे कि कितना bitcoin आपके पास में रिसीव हो चुका है। ये ट्रांजेक्शन वेरीफाइड होने में थोड़ा सा टाइम लगता है और पैसा आपका आ जाता है। और यहाँ से फिर बेच के बैंक में कैसे लेना है, यहाँ पर ट्रेडिंग वगैरह कैसे करनी है, इसकी वीडियो तो मैंने बना दी है, जो प्लेलिस्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ से आप उसे देख, देख सकते हैं। तो ये होता है पूरा फंडा यहाँ से रिसीव करने का, यहाँ पे स्टोर करने का और यहाँ से सेंड करने का। सेंड कैसे करना है ये तो मैं सिंपली इसमें बताऊँ क्योंकि मेरे पास में तो अभी पैसे नहीं है कि मैं डायरेक्टली पूरा सेंड करके आपको दिखाऊं, लेकिन इस पर भी मैंने वीडियो बनाई है, बहुत पुरानी वीडियो है, अगर आपको वो मिलती है तो देख लीजिएगा। मेरे चैनल पे ही वो वीडियो पड़ी हुई है, आप उसे देख लीजिएगा, कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगी चैनल के वीडियोज़ में। और मैं आने वाले कल में जब स्टोमिक से पैसा निकालूंगा यहाँ पे तो ये भी बातें बताऊंगा और उसके बाद जो है कि आपको सेंड करके भी दिखाऊंगा। मैंने कई बार स्टोमिक से पैसे निकाले हैं। अभी मैं जिस कैमरे से शूट कर रहा हूँ, जिस मोबाइल से, उस मोबाइल में मेरा वो Coinbase का अकाउंट लॉगिन है, नहीं तो मैं आपको पूरा दिखा देता कि कितना कितना पैसा मैं यहाँ से रेगुलर जो है स्टोमिक से निकालता रहता हूँ और कैसे बैंक अकाउंट में भेजता हूँ, वो भी मैं आपको अगली वीडियो या कभी वीडियो बनाऊँगा फुर्सत में तो मैं उसे बता दूंगा। कमेंट कीजिएगा तो थोड़ा वो जल्दी मैं बता दूंगा। और आने वाले कल में मैं इस पर बहुत सारे ट्यूटोरियल्स आने वाला हूँ कैसे आप फ्री में bitcoin कमाओगे। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखेगा, यहाँ से भी आप रिसीव कर सकते हैं, सेंड कर सकते हैं, crypto को कन्वर्ट कर सकते हैं। कन्वर्ट अगर करना हो तो इस पर आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद आप किससे किस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, यहाँ पे आपको ध्यान देना है। अगर आपके पास में bitcoin है और उसको ethereum बनाना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर bitcoin है, अगर ethereum नहीं, आप किसी और करेंसी में, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये रिपल है एक्स आर पी, और रिपल में बदलना चाहते हैं तो यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। फिर यहाँ प्रीव्यू ट्रेड पे क्लिक कीजिए अमाउंट डाल के, और उसके बाद आपका जो है वो bitcoin कट के XRP में यानी कि रिपल में बदल जाएगा, ethereum में बदल जाएगा। तो यहाँ से आप exchange भी कर सकते हैं किसी चीज़ को, और वो आपका जो पैसा है, जो bitcoin का पैसा है, वो अब आपके पोर्टफोलियो में किसी दूसरे Account में नजर आने लगेगा जिसमें आपने चेंज किया होगा। प्राइस वाले सेक्शन में आते हैं तो यहाँ पे आपको हमेशा प्राइस नजर आएगी जब भी आप bitcoin में ट्रेड वगैरह करना चाहते हैं, तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि प्राइस क्या चल रहा है, माइनस में bitcoin गया है अभी या प्लस में गया है bitcoin, इस अनुसार से आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। अक्सर मैं जब पैसे इन्वेस्ट करता हूँ वजीर एक्स पे अपना रुपया bitcoin खरीदने के लिए या बाई करने के लिए, तो सबसे पहले मैं Coinbase पे आके ये गणना देख लेता हूँ कि bitcoin 24 घंटे के अंदर क्या हुआ है, डाउन में है अप में है। अप में होता है तो नहीं खरीदता हूँ, ये ग्रीन सिग्नल होता है तो नहीं खरीदता हूँ। जब ये रेड होता है यानी कि डाउन में होता है तभी मैं खरीदता हूँ कोई भी cryptocurrency. और उस पर क्लिक करके आप उसका पूरा ग्राफ जो है वो भी आसानी से यहाँ से आप देख सकते हैं। जैसे इस पर मैंने क्लिक किया, इसका पूरा ग्राफ यहाँ पे आ गया कि देखिए कब ये पिक पर था, अभी जो है ये निचले स्तर पे चल रहा है, तो अभी मैं बाई करूँगा तो आने वाले समय में हमको फ़ायदा आ जाएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे था इस समय बाई करता तो हमें फ़ायदा नहीं होता। और यहाँ पे जब ये हो था तो उस समय ये रेड नहीं होता, माइनस में नहीं होता बल्कि प्लस में होता, तो ऐसे सिचुएशन में मैं नहीं खरीदता। तो यहाँ पे आप bitcoin पिछले हफ्ते में, मंथ में, ईयर में कैसा कैसा परफॉर्मेंस किया है वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई देगी। तो आप अगर ट्रेडिंग करते हैं या bitcoin इनमें निवेश करना चाहते हैं तो ये ऐप आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। यहाँ पे आप ये सारी चीज़ें देख पाएंगे और आप आसानी से अपने पैसे को ग्रो भी करवा पाएंगे इस गणना को देखते हुए। और यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं है, सेटिंग है, सेटिंग में बहुत सारी चीज़ें आती है और जिसे आप खुद छेड़छाड़ करेंगे तो पिन वगैरह बहुत सारी चीज़ है वो सब आप लगा पाएंगे, तो ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं। एक और चीज़ मैं जाते जाते आपको बता दूं कि देखिए अगर आप यहाँ पे लॉग आउट हो जाते हैं इस ऐप से और किसी दूसरे फ़ोन में अपना Account साइन इन करना चाहते हैं तो ऐसे सिचुएशन में आपको अपनी डिवाइस को वेरीफाइड कराना होता है। सबसे पहले तो आप डायरेक्टली Coinbase के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं, वहाँ से भी आप गूगल पे सर्च करेंगे Coinbase, वहाँ से वेबसाइट खुल जाएगी। वहाँ से आप ईमेल आईडी या पासवर्ड डालिए और उसके बाद आपको ईमेल पे एक मेल जाएगा, मेल पे क्लिक करके आप पहले वेरीफाइड करेंगे अपने मोबाइल को या डिवाइस को, उसके बाद जो है कि आप उसमें लॉगिन कर पाएंगे। फिर आप अगर इसमें का ऐप नहीं यूज करना चाहते हैं, आप किसी दूसरे में जाके यूज करना चाहते हैं, कोई दूसरा मोबाइल है उसमें आप यूज करना चाहते हैं, तो उस समय भी आपको ईमेल पर वेरिफिकेशन जाएगा, उस पर क्लिक करके आप वेरीफाइड कर लेंगे, तब उसमें आप यूज कर पाएंगे। यानी कि ईमेल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा और मोस्ट ऑफ खेल यहाँ पे ईमेल का ही है। आपको OTP से ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे मेल आईडी है, तो वही मेल आईडी से इसमें साइनअप कीजिएगा जो मेल आईडी आप रेगुलर यूज करते हैं। दैट्स ऑल गाइज, यही था आज का ये वीडियो जिसमें मैंने आपको सिखा दिया कि कैसे आप Coinbase को यूज कर सकते हैं, Coinbase आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट हो सकता है इन फ्यूचर में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक और एक शेयर से हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन जरूर दबाइएगा, फिर उसके बाद ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा, तभी हमारी सारी लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचती रहेगी। और इस वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सुझाव या सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि बहुत जल्द आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढ के लाए। Thank you so much guys अपना प्यार और सपोर्ट हमें देने के लिए। मिलते हैं एक और कमाल की नई एक्साइटिंग एपिसोड में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।